Welcome to the channel RB fantasy seven. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले एनबीए लीग का जो मैच होने वाला है Cavalier Cavaliers versus Toronto Raptors के बीच में। दोनों टीम में अगर कंपैरिजन करें तो यहाँ पर कैवलर से पॉइंट टेबल पर सिक्स्थ पोजीशन पर और पॉइंट टेबल पर सेवन्थ पोजीशन पर है टोरंटो रैप्टर्स। तो यहाँ से कुछ ज़्यादा डिफरेंस आपको दोनों टीम में देखने को मिलेगा नहीं। अगर रिसेंटली चार मैचेस की बात करूँ तो टोरंटो रैप्टर्स चार में से दो मैच विनर दो मैच लॉस के साथ आ रही। सेकंड साइड कैवलर जो है यहाँ पर रिसेंटली चार में से तीन मैच लॉस और एक ही मैच यहाँ पर विन कर पाई है। लेकिन ये दोनों टीम यहाँ पर इस एनबीए लीग सीजन में दो हेड टू हेड मैचेस खेले और दोनों मैचेस यहाँ पर कैवलर्स ने विन किए, जहाँ पर एक मैच जो था तो विदाउट स्टार प्लेयर खेल रही थी दोनों टीम को काफ़ी हाई पॉइंट के मार्जिन से कैवलर्स ने विन किया था। सेकंड मैच खेल रहे थे विद स्टार प्लेयर तो एक ही पॉइंट के मार्जिन से कैवलर्स ने वो मैच यहाँ पर विन कर पाई थी। तो दोनों टीम इक्वली स्ट्रांग है, लेकिन कैवलर्स के पास थोड़ा सा जो डिफेंस है वो थोड़ा सा स्ट्रांग है एज़ कंपेयर यहाँ पर टोरंटो रैप्टर्स। और कैवलर्स के पास इनकी बेंच स्ट्रेंथ भी काफ़ी हद तक बढ़िया है और टोरंटो रैप्टर्स के पास भी अच्छे खासे बेंच स्ट्रेंथ है, लेकिन रिसेंटली कुछ मैचेस से आउट ऑफ फॉर्म चल रही है। यही रीज़न है कि यहाँ पर टोरंटो रैप्टर्स रिसेंटली चार में से दो मैचेस यहाँ पर हारे। बाकी वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर देना। फाइनल टीम और फाइनल अपडेट आपको मिल जाएंगे Telegram चैनल पर। Telegram चैनल की लिंक आपको मिल जाएंगे कमेंट बॉक्स में और वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। दोनों लिंक अगर वर्क नहीं करते तो Telegram पर सर्च करना at the rate R B fantasy seven, सारे अपडेट्स आपको मिल जाएंगे यहाँ से। बात करेंगे दोनों टीम की तरफ से probable starter plus injury updates. तो सबसे पहले टोरंटो रैप्टर्स, जिनकी तरफ से वैनलिट लास्ट मैच यहाँ पर खेले नहीं थे, उनकी जगह पर फ्लाई ने स्टार्ट किया था। आज के मैच में भी गेम टाइम डिसीजन बना हुआ है। अगर ये नहीं खेलते तो आप फ्लाइंग को स्टार्ट करते हुए देख सकते हो। ट्रेंट यहाँ पर स्टार्ट करेंगे शूटिंग गार्ड, स्मॉल फॉरवर्ड से बंसन स्टार्ट करेंगे, पावर फॉरवर्ड से सियाकिम और सेंटर से स्टार्ट करेंगे बीर्स, जो कि यहाँ पर एक डिफेंसिव प्लेयर स्टार्ट करते हैं, लेकिन टाइम इतना ज़्यादा इनको मिलता नहीं, आप इनको अवॉइड कर सकते हो। अभी सियाकिम एस पी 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 के लिए बेस्ट ऑप्शंस वैसे भी यहाँ से अवेलेबल है। अगर आज के मैच में यहाँ पर वैनलिट नहीं खेलते तो आज के मैच में मेरे होने वाले एस पी सियाकिम, क्योंकि एज़ कम्पेयर यहाँ पर अगर वैनलिट नहीं खेलते तो यहाँ पर प्राइमरी ऑफेंसिव चार्ज हैंडलर रहेंगे और मोस्टली शॉट आपको फील्ड गोल से लेते हुए दिखेंगे और रिबाउंड से भी पॉइंट देंगे, तो एक सेफ एसपी चॉइस यहाँ पर रहेंगे अगर यहाँ पर वैनलिट नहीं खेलते। बर्न्स इंपॉर्टेंट प्लेयर है, रिसेंटली मैचेस में परफॉर्मेंस देकर आ रहे। ट्रेंट का recently matches an an average रहा है, लेकिन हेड टू हेड मैचेस में इन्होंने अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया है, तो इस बेसिस पर आप इन्हें पिक कर सकते हो, क्योंकि कैवलर्स के अगेंस्ट इन्होंने एक मैच से ही खेले थे और वहाँ पर परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आया था। लास्ट मैच में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल किया था, वैसे डिफेंस भी बढ़िया कर लेते, लेकिन लास्ट मैच में एक भी स्टील इनकी तरफ से नहीं रहा है और इस एनबीए लीग सीजन में दो स्टील पर मैच यहाँ पर इनका एवरेज है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर। बर्न्स ने भी लास्ट मैच में वैसे स्ट्रगल किया था और उसी के साथ साथ फ्लाइन जो कि यहाँ पर एज ए स्टार्टर खेले थे, वैनलेट की जगह पर उन्होंने बेस्ट दिया था। अगर ये स्टार्टिंग लाइनअप में रहेंगे तो मोस्टली आप उनके पास आपको देखने को मिलेंगे। सियाकिम का रोल इंपॉर्टेंट रहा था क्योंकि यहाँ पर विदाउट वैनलेट खेल रहे थे तो फील्ड गोल से ज़्यादा एक्टिवेट रहे थे, thirty four point fourteen rebound two assist, तो डिफेंसिवली प्लस पॉइंट दोनों से परफॉर्मेंस दिया था। और बिर्च इनको यहाँ पर जेल में रिकमेंडेड करूँगा, लेकिन वो भी काफ़ी ज़्यादा हाई रिस्क के साथ क्योंकि इनको ज़्यादा टाइम मिलता नहीं है और इनके तरफ से बेंच प्लेयर जो अवेलेबल है अचुआ, इनको यहाँ पर प्रेफरेबल किया जाता है जो कि ऑफेंसिव यहाँ पर काफ़ी बढ़िया यहाँ पर खेल लेते हैं। और दोनों टीम की तरफ से जो इनकी बेंच स्ट्रेंथ है, डिफेंसिव बेंच स्ट्रेंथ नहीं है, ऑफेंसिव बेंच स्ट्रेंथ है, ये भी आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। तो अचुआ और उसी के साथ साथ यहाँ पर कैवलियर्स की तरफ से इनके जो यहाँ पर प्लेयर है लव, वो आपको खेलते हुए देखेंगे एज यहाँ पर सेंटर बेंच प्लेयर, लेकिन दोनों ऑफेंसिव प्लेयर है तो आपको आपके लिए शायद दोनों इंपॉर्टेंट रहने वाले, क्योंकि यहाँ पर दोनों आपको फील्ड गोल से काफ़ी ज़्यादा एक्टिव देखने को मिलेंगे। दोनों यहाँ पर डबल डबल और थ्री पॉइंटर शूट अच्छे खासे कर लेते हैं। तो इस टीम की तरफ से जो बेंच स्ट्रेंथ है आचुआ आपको खेलते देखेंगे एज यहाँ पर बेंच प्लेयर, उसके साथ साथ यहाँ पर बाउचर एक मुझे लगता है सबसे बेस्ट पॉइंट पिक आपको यहाँ से देखने को मिलेगा। लास्ट मैच 7.9 रिबाउंड और एक ब्लॉक इनकी तरफ से आया था। अचुआ की तरफ से रिसेंटली हर मैचेस में परफॉर्मेंस बेस्ट रहा है, लेकिन बाउचर को थोड़ा सा हाईली यहाँ पर प्रेफरेबल करूँगा। जेल में काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, लेकिन सिलेक्शन परसेंटेज थोड़ा सा कम है क्योंकि यहाँ पर recently matches and an average performance आए, लेकिन ये प्लेयर काफ़ी बढ़िया है, आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। और वैसे भी अपोनेंट टीम का जो सेंटर है वो डिफेंसिव सेंटर नहीं है, तो हो सकता है आपको वाउचर अच्छे खासे पॉइंट देते हुए दिखेंगे, तो वाउचर को भी आप यहाँ से ट्राई कर सकते हो। बाकी अगर यहाँ पर आज का मैच यहाँ पर वैनलेट खेलते हैं तो फ्लाइन आपको खेलते दिखेंगे बैकअप गार्ड, अदरवाइज जो इनके गार्ड के प्लेयर है यंग हुए वैसे यहाँ पर हुए मैलोस्की, तो ये कुछ यहाँ पर इनके प्लेयर है। ज़्यादा यहाँ पर हाईली प्रेफरेबल नहीं करता हूँ। जो इनकी मेन बेंच प्लेयर है ये अचुआ और बाउचर, यही इनके दो बेंच प्लेयर है। अदर जो प्लेयर है सिचुएशन के हिसाब से इनको यूज़ किया जाता है। और रिसेंटली मैचेस में मैलोस्को को टाइम मिला है क्योंकि यहाँ पर वैनलेट नहीं खेले, अगर वैनलेट खेलते तो यहाँ पर फ्लाइन बेंच से अवेलेबल हो जाएंगे गार्ड पोजीशन से, और वैनलेट आपको स्टार्ट करते हुए देखेंगे तो शायद आपको आज का मैच में यहाँ पर मैलोस्को को यहाँ पर ज़्यादा टाइम खेलते हुए नहीं देख सकते या फिर टाइम इनको मिलेगा भी नहीं। तो ये कुछ बातें हैं जो आपको यहाँ से ध्यान में रखनी है। सेकंड साइड अगर कैवलियर्स की तरफ से हम यहाँ से बात करते हैं तो इस टीम की तरफ से आपको स्टार्ट करते हुए दिखेंगे पॉइंट गार्ड से गार्लैंड बॉल हैंडलिंग का काम संभालते हैं। लास्ट मैच में आपने इनके असिस्ट देखे होंगे, काफ़ी बढ़िया असिस्ट इन्होंने किए थे। उसी के साथ साथ ओकेरा शूटिंग गार्ड से खेलेंगे, मार्करिंग खेलेंगे, स्मॉल फॉरवर्ड, पावर फॉरवर्ड से खेलेंगे मोबली और सेंटर से खेलेंगे अलिन। ये इस टीम की स्टार्टिंग लाइनअप रहेंगी, जहां पर मोबली का क्रेडिट थोड़ा सा कम हुआ है। रिसेंटली मैचेस का परफॉर्मेंस इतना खास नहीं रहा, लेकिन हेड टू हेड मैचेस में टॉप परफॉर्मेंस रहे थे। तो एक जेल में बेस्ट पिक इन्हें मैं रिकमेंडेड करूँगा। स्मॉल लीग में भी अगर आपके पास क्रेडिट अवेलेबल है तो ट्राई कर सकते हो, क्योंकि हेड टू हेड मैचेस के परफॉर्मेंस इनके अच्छे। वैसे अलिन ने recently head to head matches में अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिया है इस सीजन में भी और लास्ट सीजन में भी। तो अलिन अगेंस्ट यहाँ पर टोरंटो रैप्टर्स काफ़ी हेवीली परफॉर्मेंस देते हैं और जेल में आप इन्हें एस पी बी भी ट्राई कर सकते हो। मार्करिन लास्ट मैच में इन्होंने जो शूटिंग फाउल है वो काफ़ी ज़्यादा किए थे, यही रीज़न रहा था कि थोड़ा सा कम टाइम यहाँ पर ये खेले थे।
लेकिन ये भी डिफेंसिव प्लेयर है और इस टीम की जो डिफेंसिव स्ट्रेंथ है मार्करिन, मोबली और अलिन तीनों ऑलमोस्ट एन एन एवरेज यहाँ पर सेवन फुट के प्लेयर है। यही रीज़न है कि ये जो टीम है डिफेंस में काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस यहाँ पर देती है। गार्लैंड इस टीम के स्टार प्लेयर और यूनिवर्सल एसपी चॉइस और मोस्टली अपोनेंट इनके साथ इनको यहाँ पर एसपी बनाकर आएंगे। रीज़न है इनका लास्ट मैच का परफॉर्मेंस जहाँ पर असिस्ट प्लस पॉइंट दोनों सेक्शन से इनके तरफ से परफॉर्मेंस आया था। 26.4 रिबाउंड, 19 असिस्ट, 1 ब्लॉक और 2 स्टील के साथ 22 फील्ड गोल से शॉट्स इन्होंने अटेम्प्ट किए थे, जहाँ पर अच्छा खासा परफॉर्मेंस आया था। अलिन फील्ड गोल से थोड़े से कम एक्टिवेट रहे थे, लेकिन फिर भी एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आया था। मोबली ने फिर से स्ट्रगल किया था, ओकेरा की तरफ से बेस्ट आया था और मोस्टली यहाँ पर आ, शायद कई लोगों ने इन्हें यहाँ पर ड्रॉप किया था और वन साइडेडली यहाँ पर इन्हें हमें इन्हें हमें इन्होंने यहाँ पर वन साइडेडली विन करवाया था। सेकंड साइड यहाँ पर मार्करिन की बात करूँ, टाइम काफ़ी कम मिला था। रीज़न मैंने आपको बताया था कि इन्होंने फाउल काफ़ी ज़्यादा किए थे, यही रीज़न है कि थोड़ा सा कम टाइम मिला था और इनको कम टाइम मिला था तो बेंच से यहाँ पर जो इनके प्लेयर है उस्मान, इनका टाइम काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हुआ था क्योंकि यहाँ पर मार्केटिंग एक तो यहाँ पर फाउल इन्होंने कर दिए थे और सेकंड साइड यहाँ पर उस्मान अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे रहे थे। यही रीज़न है कि मार्केटिंग की जगह पर लास्ट मैच में उस्मान को यहाँ पर यूज़ किया गया था ज़्यादा से ज़्यादा, लेकिन मार्करिन काफ़ी बढ़िया प्लेयर है और इन्हें यहाँ पर मैं एज अ पंट पिक यहाँ पर प्रेफरेबल करूँगा। जो यहाँ पर स्मॉल लीग में रिस्क लेना पसंद करते वो मार्करिन को ट्राई कर सकते हो। अभी स्मॉल लीग में इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन है, अलिन, उसी के साथ साथ गार्लैंड, ये दोनों इंपॉर्टेंट प्लेयर है। क्रेडिट अवेलेबल है तो मार्करिन के साथ जा सकते हो। ओकेरा ने लास्ट मैच में बेच दिया, लेकिन इससे पहले मैच हर मैचेस में यहाँ पर ही फ्लॉप रहे, तो शायद आप इनको ड्रॉप कर कर रिस्क ले सकते हो। और क्रेडिट सेवर के साथ जाना चाहते हो तो शायद आप इन्हें प्रेफरेबल भी कर सकते हो। लेकिन उससे पहले अगर उस सेकंड मैच का परफॉर्मेंस अगर देखेंगे, टोटली फ्लॉप रहे थे, 4.1 रिबाउंड और वो एक स्टील के चलते इतना बेटर परफॉर्मेंस नहीं आया था। लेकिन उससे पहले जो सेकंड मैच रहा था यहाँ पर ठीक ठाक परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आया था। अभी ओकेरा स्टार्टिंग लाइनअप में इसका रीज़न है कि इनके जो यहाँ पर गार्ड पोजीशन के प्लेयर है लेवर्टी, वो फिलहाल यहाँ पर खेलने रहे। 18 पॉइंट पर गेम इनका एवरेज है। आज के मैच में अगर आप यहाँ पर लाइनअप में जाकर देखेंगे तो यहाँ पर गेम टाइम डिसीजन है, यानी खेल सकते हैं ऐसा इन्होंने बताया। लेकिन इनके कोच का जो स्टेटमेंट है काफ़ी कम चांसेस है। कल के मैच में कल इन्होंने प्रैक्टिस किए, लेकिन काफ़ी लाइटली यहाँ पर प्रैक्टिस की। रिसेंटली पाँच मैचेस खेलने रहे और मुझे नहीं लगता आज का मैच भी यहाँ पर खेलेंगे, तो ज़्यादा कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी इस टीम की जो बेंच स्ट्रेंथ है वो यहाँ पर कंफर्म है। लो खेलेंगे यहाँ पर बैकअप सेंटर, उसी के साथ साथ यहाँ पर ओस्मान खेलेंगे बैकअप फॉरवर्ड। ये दोनों इस टीम के बेस्ट प्लेयर है, इनको ही सबसे ज़्यादा प्रेफरेबल किया जाता है सेंटर और फॉरवर्ड के प्लेयर पर। बाकी यहाँ पर जो गार्ड के गार्ड पोजीशन है रोंडो जो कि यहाँ पर खेल नहीं रहे रिसेंटली दोनों मैचेस में, तो यहाँ पर थोड़ा सा टाइम इंक्रीज हुआ है स्टीवंस का और टाइम रिसेंटली मैचेस में मिला है गॉडविन का। तो ये दोनों प्लेयर यहाँ पर गार्ड से एक्टिवेट है। लेकिन आज का मैच अगर यहाँ पर रोंडो खेलते तो रोंडो को टाइम दिया जा सकता है और उसकी जगह पर स्टीवंस और गॉडविन इन दोनों में से किसी को टाइम नहीं मिलेगा। मोस्टली चांसेस है कि यहाँ पर स्टीवंस खेलेंगे और रोंडो खेलेंगे बैकअप गार्ड और गॉडविन को टाइम नहीं मिलेगा। तो ये आपको ध्यान में रखना है अगर आप यहाँ पर जीएल ट्राई कर रहे हो। बाकी ये दोनों प्लेयर आपके लिए स्मॉल लीग के लिए बेस्ट पंट पिक मिल जाएंगे, जहाँ पर लो मुझे लगता है डिफॉल्ट पिक रहेंगे क्योंकि थ्री पॉइंटर शूटर भी और रिबाउंड से भी पॉइंट देते हैं।
बाकी अगर यहाँ से बात करेंगे ड्रीम इलेवन टीम, तो ड्रीम इलेवन टीम के लिए सबसे पहले point guard section. Point guard section में हमारे पास फ्लाइन अवेलेबल है, गेम टाइम डिसीजन है, नहीं खेले रोंडो खेलते हैं, रोंडो को पिक कर सकते हो। यहाँ पे स्टीवंस एक डिफॉल्ट पिक हमारे लिए यहाँ पर रह, रह जाएंगे। गार्लिन मोस्टली अपोनेंट के पास रहने वाला है। ट्रेंट को शायद बहुत लोग इग्नोर करेंगे, लेकिन मैं डिफ़ॉल्ट इनको पिक करने वाला हूँ। मुझे पता है ये प्लेयर स्टील से अच्छे खासे पॉइंट देता है। लास्ट मैच में स्टील इनकी तरफ से आए नहीं, फील्ड गोल से यहाँ पर स्ट्रगल किया। वैसे इन्होंने स्ट्रगल किया तो बर्न्स ने भी लास्ट मैच में स्ट्रगल किया था, क्योंकि अपोनेंट टीम ने डिफेंस अच्छा किया था। तो हर एक दिन होता है किसी प्लेयर का अच्छा होता है और किसी प्लेयर का बुरा होता है। तो लास्ट मैच में बर्न्स और ट्रेंट के लिए कुछ खास यहाँ पर दिन रहा नहीं था। सेकंड साइड यहाँ पर सियाकिम ने लास्ट मैच में बेस्ट परफॉर्मेंस दिया था और सेंटर से यहाँ पर अलिन को यहाँ पर प्रेफरेबल करूँगा। अचवा को मैं मेरे टीम में रखूँगा और मेरे टीम में होंगे यहाँ पर लव। अभी आप चेंजेस क्या कर सकते हो, आप अगर आपको चेंजेस करना है तो आप चाहो तो अचवा की जगह पर ओकेरा को आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, जो कि लास्ट मैच में बेस्ट परफॉर्मेंस देकर आ रहे। लेकिन फिर भी यहाँ पर मैं थोड़ा सा अचवा के साथ जाऊँगा, बेंच से खेलेंगे, लेकिन मुझे पता है अच्छा खासा टाइम यहाँ पर इनको मिलता है, क्योंकि यहाँ पर स्टार्टिंग लाइनअप में बीट्स आते हैं तो वो इतना बेटर कर नहीं पाते, तो उनकी जगह पर सब्सिट्यूट होकर अचवा आएंगे और वो बेटर टाइम हर मैचेस में खेल कर गए हैं। तो ये मेरी डेमो ड्रीम इलेवन टीम शायद फाइनल भी हो सकती है, अगर जो मैंने लाइनअप बताई प्रोबेबल वही लाइनअप हुई, कोई चेंजेस नहीं हुए। और एस पी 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 में एज डिफ़ॉल्ट यहाँ पर अगर आज का मैच यहाँ पर वेंडलिट नहीं खेलते तो सियाकिम को मैं एस पी बनाऊंगा और मेरे पी पी होने वाले गार्लैंड। अगर आज का मैच यहाँ पर फ्लाइन खेलते टोरंटो रैप्टर्स की जगह पर, वैनलिट खेलते टोरंटो रैप्टर्स की जगह पर, तो एस पी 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 रोटेट करवा दूंगा। सियाकिम को मैं पी पी बनाऊंगा और एस पी बनाऊंगा गार्लैंड को। इसका रीज़न है सियाकिम थोड़ा सा यहाँ पर इनका रोल इंपॉर्टेंट रहेगा अगर वैनलिट नहीं खेलते। अगर वैनलिट खेलते तो ऑफेंस में वैनलिट और सियाकिम ये दोनों यहाँ पर अच्छे खासे शॉट्स यहाँ पर अटेम्प्ट करते। सेकंड साइड गार्लिन आपको असिस्ट से पॉइंट देंगे और सियाकिम की अगर यहाँ से बात करूँ तो यह रिबाउंड से आपको पॉइंट देंगे। दोनों सेम लेवल के प्लेयर है, अगर आप चाहो तो एस पी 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 रोटेट भी कर सकते हो, लेकिन यही फिलहाल यहाँ पर मेरी ऑलमोस्ट फाइनल टीम रह सकती है। यहाँ पर ये टीम एज्यूम एज एज्यूम यहाँ पर मैं ये बनकर टीम बना रहा हूँ कि यहाँ पर वैनलिट नहीं खेलेंगे। अगर वैनलिट खेलते तो थोड़े से चेंजेस के साथ फाइनल टीम भी आपको Telegram चैनल पर मिल जाएंगी।